पूरे पूरे प्रदेश में सबसे बड़ी जो जो समस्या अभी है वो खाद और बीज को लेकर के है। लगातार किसान इस बात को उठा रहे हैं, लगातार इस बात को हम लोग उठा रहे हैं कि बोनी का समय समाप्त हो रहा है, रोपाई का समय आ गया है और अभी भी सोसाइटी में खाद की उपलब्धता नहीं है। अलग-अलग जगह किसान प्रदर्शन कर रहे हैं। कल धमतरी में बड़ा प्रदर्शन हुआ है, कलेक्ट्रेट को घेराव कर लेकर के। राजनांदगांव में जो प्रकार प्रदर्शन हुआ है और पूरे प्रदेश में कमोबेश में यही स्थिति है। बाज़ार में खाद उपलब्ध है, लेकिन आखिर सोसाइटी में क्यों उपलब्ध नहीं है? इसके जवाबदारी किसके ऊपर है? Chhattisgarh में जब से कांग्रेस की सरकार आई है और कांग्रेस की सरकार आने के बाद में किसानों का लगातार शोषण हो रहा है। इस बात को लेकर के पूरे किसानों में Chhattisgarh में आक्रोश है। राज्य सरकार केवल केंद्र के ऊपर आरोप लगाना और अपने अक्षमता को छिपाने के लिए उनके ऊपर डालना। पंद्रह साल में जब खाद की कमी Chhattisgarh में नहीं हुई तो आखिर आज क्यों? और वो भी बाज़ार में उपलब्धता केवल सोसाइटी में नहीं है। निश्चित रूप से जिस प्रकार से खाद को लेकर के यहाँ पर सरकार के द्वारा नियंत्रण करना नहीं और बल्कि प्रोत्साहित करना कालाबाजारी को, इसी का ही परिणाम है काले कालाबाजारी का कि आज किसानों का शोषण हो रहा है। अब जहाँ तक मैं ये समझता हूँ कि भूपेश बघेल के सरकार बनने के बाद में जितना प्रोपोगंडा काम करने का काम ही केवल किया जा रहा है, वास्तविक में धरातल पे कुछ है नहीं। एक घटना तो आपको मालूम है, पिछले बार विधानसभा में उठाए थे कि चार लाख पैंसठ हज़ार के नौकरी देने वाले मुख्यमंत्री विधानसभा में जवाब दिए कि बीस हज़ार लोगों को नौकरी दिया गया है। मैं समझता हूँ इससे ज़्यादा असत्य कथन और क्या हो सकता है कि होर्डिंग लगाने के बाद में विधानसभा का कथन दस परसेंट जो आरक्षण देने की बात है सवर्ण को, आज भी Chhattisgarh में सवर्णों को दस परसेंट आरक्षण नहीं मिल रहा है, जबकि अन्य राज्यों में उसका काफ़ी लाभ लोगों को मिल रहा है। उसके बाद में यहाँ पर जो राष्ट्रपति के दत्तक पुत्र कहे जाने वाले, संख्या उनकी कम होते जा रही है, ऐसा ना हो कि विलुप्त हो जाए। लेकिन जिस प्रकार से अभी लगातार घटनाएं हुई, उनके मृत्यु हुए, लगातार जो वो आज सुरक्षित नहीं है, कुपोषण के शिकार हो रहे हैं। और ऐसे समय में अब मुख्यमंत्री का ये कहना कि जब कहने के ऊपर में इनके इसलिए मत जाइए कि विधानसभा का इनका जो कमिटमेंट है वो कमिटमेंट को जब पूरे करने की स्थिति में नहीं है तो बाहर में यदि कुछ बात बोले तो जब क्रियान्वयन हो जाएगा तब ये बात को मानेंगे, नहीं तो बहुत सारी ऐसी बातें उनके हैं जो धरातल पे नहीं है, केवल होर्डिंग पे दिखाई दे रहा है।
अच्छा, महाराष्ट्र की घटना को लेकर मुख्यमंत्री कहते हैं।
देखिए, जिस प्रकार से कांग्रेस की सरकार और कांग्रेस के द्वारा जो यहाँ पर आंदोलन किया गया, इनका आंदोलन में कोई युवाओं के प्रति ना कोई सहानुभूति है, ना ये चाहते हैं उनको रोजगार मिले। एक वीडियो मैं आपको बता देता हूँ कि बीजापुर के विधायक है विक्रम मंडावी, उनका वीडियो आपने देखा है कि जिस प्रकार से सभा में ये बात कर रहे हैं कि संपत्ति, सरकारी संपत्ति जलाई जाए, रेल जलाई जाए और राष्ट्रीय संपत्ति का नुकसान, ये धरना, ये सत्याग्रह है कांग्रेस के। मैं मुख्यमंत्री से पूछना चाहता हूँ कि आपने यही उनको तीन दिन का प्रशिक्षण दिया जब उनके कार्यालय में प्रशिक्षण हुआ तो, कि राष्ट्रीय संपत्ति का आप नुकसान करें और उसके बाद में लोगों, युवाओं में भ्रम फैलाएं, लोगों को आग जलाने के लिए प्रेरणा दें, ये कांग्रेस की सत्याग्रह है, खुल करके उजागर हुई है। और इसलिए जितने भी नुकसान हुए हैं देश में, मैं समझता हूँ कांग्रेस से उसको वसूल करने की आवश्यकता है, क्योंकि इनकी ही जवाबदारी है भड़काने की, और भड़काने के कारण में ये जो नुकसान हुए हैं ये कांग्रेस से वसूल की जानी चाहिए। और जिस प्रकार से विधायक का बयान आया है तो एक राष्ट्रीय पार्टी का चरित्र नहीं है, इसलिए उनके मान्यता को भी निरस्त करनी चाहिए, ये मैं मांग करता हूँ। राष्ट्रीय कार्य समिति की बैठक दो तीन चार तारीख, दो और तीन तारीख को आयोजित की गई है और जो राष्ट्रीय कार्य समिति के सदस्य पदाधिकारी हैं सभी देश भर के उसमें आमंत्रित हैं। उसमें Chhattisgarh से हम लोग भी जाएंगे और उसके पहले विधानसभा की एक बैठक अलग-अलग दी गई है। मुझे एक विधानसभा की बैठक की जवाबदारी दी गई है। उस बैठक के लिए मैं कल रवाना हो करके तीस और एक तारीख को उस विधानसभा के विभिन्न जो मोर्चा है, प्रकोष्ठ है, पार्टी है, उनकी सबकी बैठक लेंगे और एक जायजा लेंगे कि वर्तमान स्थिति में क्या स्थिति संगठन की है, सरकार की उसकी भूमिका प्रदेश के विकास में क्या है, और एक प्रकार से उसकी एक प्रकार से समीक्षा भी होगी कि आने वाले हम 2023 और 24 में हमारी क्या स्थिति बनती है, तो उसको लेकर के एक जवाबदारी भी दी गई है।
विशेष पिछड़ा जाति।
सीबीआई के डर के मारे इसको पहले ही मुख्यमंत्री बैन लगा दिए Chhattisgarh में। दूसरी बात ईडी की बात है, बाकी की बात है, तो किसी को डराने धमकाने के ज़रूरत के लिए ना भाजपा के द्वारा उसका गठन किया गया, ना भाजपा के द्वारा बनाई गई है।
ईडी पहले भी काम कर रही थी, सीबीआई पहले भी काम कर रही थी। जब कांग्रेस की सरकार लंबे समय रही है तो मैं पूछना चाहता हूं कि क्या का उस समय ईडी काम नहीं कर रहे थे? तो उस समय ईडी काम कर रही थी तो कांग्रेस के जो आज बयानबाजी हो रहे हैं उस समय बयान क्यों नहीं दिए? और आज जब बयान, जब कार, जब काम कर रही है तो इनको आपत्ति क्यों? तो मतलब आप दूसरे के लिए उसका उपयोग आपने किया है, इसलिए आपको ये मालूम पड़ रहा है कि आपके खिलाफ में उपयोग हो रहा है। बल्कि वो स्वतंत्र एजेंसी है, संवैधानिक संस्था है। ऐसे संस्था को बदनाम करने के कांग्रेस की आदत है कि उनको कैसे बदनाम किया जाए और बदनाम करके उनके ऊपर आरोप लगाया जाए। ये इसी प्रकार के कांग्रेस का काम है आरोप लगाने का। जबकि मैं ये कहता हूँ कि पहले भी ईडी और सीबीआई काम कर रही थी और आज भी काम कर रही है, इसलिए उस बात को लेकर के इतने आपत्ति दर्ज कराने की आवश्यकता नहीं है।
ये तेलंगाना आप जा रहे हैं।
है उसके अनुसार से उपलब्धता बिल्कुल नहीं है। किसान चारों तरफ आक्रोशित हैं और यदि 70-80 परसेंट की आपूर्ति हो जाए तो किसानों को रैली करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, रोड जाम करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। हम तो ये बोल रहे हैं कि जब बाजार में उपलब्धता है तो सोसाइटी में क्यों नहीं? महत्वपूर्ण प्रश्न ये है, क्योंकि सोसाइटी में दो सौ पैंसठ रुपया है, बाजार में 600 और 700 रुपये यूरिया की कीमत है। डीएपी की कीमत बाजार सोसाइटी में 1200 रुपये है और बाजार में उसके 1800 और 1900 रुपये है। आखिर किसान को मजबूर होकर के अधिक रेट में खरीदने की आवश्यकता क्यों पड़ रही है? और ये जो कालाबाजारी हो रही है, मुनाफाखोरी हो रही है, अभी तक के कितने दुकानों के ऊपर छापा पड़ी है, उसको नियंत्रित करने के लिए सरकार के द्वारा क्या कार्रवाई की गई है, ये Chhattisgarh के किसान भी जानना चाह रही है और हम लोग भी जानना चाह रहे हैं।
अग्निवीर योजना को लेकर कल मुख्यमंत्री भी उनके साथ है।
अब ईडी और सीबीआई का तो मैंने जवाब दे दिया है। मैं तो मुख्यमंत्री जी से केवल ये पूछना चाहता हूँ, वो जवाब देंगे कि 75 में इमरजेंसी किस पार्टी के द्वारा लगाई गई थी और उस समय लोकतंत्र की हत्या किसने की, कत्लेआम सिखों का किसने किया और आज भी केस किसके ऊपर में जारी है। बाबरी ढांचा ढहा बयानबे में चार भाजपा प्रदेश की सरकार गिराई गई। ये प्रदेश के सरकार गिराने वाले उस समय केंद्र में किसकी सरकार थी और ये जो सरकार गिराई गई, क्या ये उचित था?
तब कांग्रेस के बड़े-बड़े नेता कहाँ छुपे हुए थे और जिस बात की आज हवाला दे रहे हैं, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि महाराष्ट्र के सरकार गिराने और नहीं गिराने से भाजपा का उसमें कोई दूर दूर तक उसका कोई रिश्ता नहीं है। ये तो शिवसेना का मामला है और शिवसेना का अंदरूनी मामला है। जहाँ तक महाराष्ट्र की सरकार की मैं बात करूं, वहाँ जब चुनाव हुआ तो मतदाता ने शिवसेना और BJP के गठबंधन को जनादेश दिया था। न एनसीपी को जनादेश दिया था सरकार बनाने के लिए, न कांग्रेस को जनादेश दिया था। ये जनादेश BJP का था, लेकिन BJP की सरकार न बने इसके लिए इन्होंने हथकंडा अपनाया था। उस समय इनको विचार करना था कि जनता का जनादेश क्या है और सरकार किसकी बननी चाहिए। तो आज जो बात कर रहे हैं कि कांग्रेस की सरकार या विपक्ष की सरकार नहीं चाहती, उस समय सैद्धांतिक बात क्यों नहीं किए, व्यवहारिक बात क्यों नहीं किए? आज ही याद आ रही बात। तो आज तो जो होना है सबके सामने में है, क्या परिस्थिति चल रही है। लेकिन मैं फिर कह सकता हूं कि जिस प्रकार से, अ, उपेक्षा के शिकार हुए शिवसेना के विधायक अपने ही दल के द्वारा, और उसका ये परिणाम है।
ठीक है।
सत्ताईस जिलों में बरसात कम हुई है, जिसकी वजह से किसान काफी परेशान हैं। अब तक किसी तरह की कोई व्यवस्था नहीं की गई है।
हाँ, दो तीन बारिश होने के बाद में बारिश लगभग बंद हो गई है और इससे किसानों में एक जो समस्या भी उत्पन्न हुई है और उस समस्या के कारण में किसान ठीक से काम नहीं कर पा रहे हैं। बिजली की जो समस्या इस समय सबसे ज़्यादा, क्योंकि पानी है नहीं तो किसानों को चाहिए बिजली और बिजली के द्वारा पानी, इस ये सबसे बड़ी समस्या भी जो किसान के ऊपर में जो है, और इसके कारण में लगातार खेती पिछड़ रहा है। किसानों को रोपाई करने में दिक्कत आ रही है, ट्रांसफार्मर समय पे बदले नहीं जा रहे हैं और लो वोल्टेज की समस्या। तो ये जो किसानों को दोहरी मार अभी पड़ रही है और इससे सरकार को चाहिए कि उससे बिजली की समस्या से किसानों को निजात मिले और जिसके माध्यम से किसानों की समस्या का समाधान हो सके।
For more news updates, do subscribe, like, share and comment. Clipper28.